तो दोस्तों, आज की रेसिपी है अंकुरित चना और मूंग वड़ा। ये देखिए, बहुत ही क्रिस्पी करारे ये अंकुरित चना मूंग वड़ा हाई protein recipe है, साथ में बहुत ज़्यादा हेल्दी भी है। तो देर किस बात की, शुरू करते हैं। Namaskar doston, Mamta ki rasoi में आपका स्वागत है। मैं ममता दुबे आज बनाने जा रही हूँ अंकुरित चने और मूंग का वड़ा। ये वड़ा बहुत ही टेस्टी है, recipe पूरी देखिएगा, पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को subscribe कीजिएगा, बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिएगा। तो यहाँ पे देखिए, थोड़ा सा मैंने लिया है अंकुरित चना और थोड़ा सा ही मैंने अंकुरित मूंग ले ली है। दोनों चीज़ों को एक साथ मिक्स कर दिया है। अगर आपके बच्चे अंकुरित चना और मूंग इस तरीके से नहीं खा सकते तो इस तरीके से बना के, जैसा आज मैं वड़े के रूप में बना रही हूँ, बना के आप लंच बॉक्स में दीजिए, एकदम चट कर जाएंगे। बहुत ही स्वादिष्ट बनती है recipe. अब चना और मूंग को मिक्सर जार में डाल देंगे। इसमें बिना पानी के इसे पीसना है, तो पानी पानी मत यूज करिएगा और मिक्सर को थोड़ा थोड़ा रुक रुक के चलाइएगा और इसे आप इस तरीके का दरदरा पीसिएगा। बहुत ज़्यादा महीन नहीं पीसना है, बस दरदरा पीस देना है। अब मैंने यहाँ पे पीस लिया है तो इसे डाल देते हैं बॉल में दोबारा से। ये देखिए, मैंने बिल्कुल दरदरा पीसा है, एकदम बारीक आपको भी नहीं पीसना है। अब यहाँ पे सारा हमने निकाल लिया है। अब इसमें डालेंगे चावल का आटा। चावल के आटे से बाइंडिंग भी अच्छी आएगी और ये वड़ा बहुत ही कुरकुरा करारा बनेगा। यहाँ पे मैंने तीन चम्मच चावल का आटा डाला है छोटे चम्मच से। आपके पास चावल का आटा नहीं है तो आप पोहे को पीस के डाल सकते हैं, पोहा यानी चिड़वा। अब इसमें डालेंगे बारीक कटी हुई प्याज, बारीक कटी हुई हरी मिर्च। हरी मिर्च आप अपने पसंद से रखिएगा, जैसा तीखा आप पसंद करते हैं। ग्रेट किया हुआ अदरक एक चम्मच। ये देखिए, अदरक का स्वाद बहुत अच्छा आता है, जरूर डालिएगा। हाफ टी स्पून साबुत जीरा। यहाँ पे थोड़ी सी हींग डाली है ताकि ये protein rich recipe है और इसे पचाने में आसानी हो, इसलिए मैंने हींग का यूज़ किया है। इसके बाद मैंने थोड़ा सा हल्दी पाउडर, बहुत थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्च डाला है मैंने। इसके बाद थोड़ा सा धनिया पाउडर, ये सारा वन फोर्थ चम्मच भी मैंने डाला है, यानी बहुत थोड़ी थोड़ी सी डाली है। गरम मसाला सिर्फ दो पिंच डाला है। अब डाल देंगे नमक। नमक आप अपने स्वादानुसार डालिएगा, जैसा नमक का टेस्ट आपको पसंद हो, थोड़ा कम या थोड़ा ज़्यादा। इन सारी चीज़ों अच्छे से मिक्स करेंगे। हाथों को पहले वॉश कर लीजिएगा, उसके बाद हाथों से इसे मिक्स करिएगा। हाथों से मिक्स करने से सारे मसाले और चावल का आटा, सारी चीज़ें आपस में अच्छे से मिक्स हो जाएंगी। अब यहाँ पे पानी का यूज़ करेंगे, तो बस एक चम्मच मैंने बड़े चम्मच से पानी डाला है और पानी डाल के इसे थोड़ा सा मिला लिया है और ये हल्का सा गीला हो गया है। तो बस चलिए अब इस बड़ों को बना लेते हैं। हाथों पे तेल या पानी कुछ भी लगा सकते हैं, मैंने पानी लगाया है। इस तरीके से उठाएंगे और इसका एक लड्डू सा बनाएंगे, जैसा आप देख रहे हैं वीडियो में, बिल्कुल इसी तरीके से बनाइएगा। फिर इसे हथेली पे रख के चपटा कर देंगे और साइडों से शेप को थोड़ा सा इस तरीके से सही कर लेंगे। ये देखिए, एक बार मैं आपको फिर से दिखा देती हूँ। इस तरीके से थोड़ा सा मैंने ले लिया है मिश्रण को हाथ में और लड्डू जैसे बनाते हैं उसी तरीके से बना लिया है। अब इसे दबा देंगे और साइडों से फट रहा हो तो आप इस तरीके से इसके शेप को सही कर लीजिएगा। बहुत ही क्रिस्पी करारे वड़े बन के तैयार होते हैं। एक बार ये हेल्दी बड़ा जरूर ट्राई करिएगा। यहाँ पे देखिए मैंने इन सारे बड़ों को बना लिया है और मैंने इसे थोड़ा चपटा ही रखा है ताकि तलने में आसानी हो और अंदर कच्चे ना रहें। अब तेल को बहुत अच्छे से गर्म कर लीजिएगा और इन बड़ों को डाल दीजिएगा। ये देखिए, और डालते ही आपको बड़ों को पलटना नहीं है, थोड़ी देर तक इसी तरीके से पकने देना है। ये देखिए थोड़ी देर के बाद ही ये अच्छे से पक जाते हैं एक साइड में और ये देखिए पलट लेंगे। अंकुरित मूंग, अंकुरित चना और जो चावल का आटा है ना, इसके वजह से जो बड़े होते हैं ना बहुत क्रिस्पी और करारे होते हैं। आप इसे लंच बॉक्स में दे सकते हैं, आप इसे शाम के चाय के साथ बना सकते हैं। आप एक बार बना के इसे दो से तीन दिन तक खा भी सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो ये देखिए मीडियम फ्लेम पे मैं इसे फ्राई कर रही हूँ और इसे अलट पलट के अच्छे से मैंने तल लिया है। आप देख पा रहे होंगे कलर भी चेंज होने लगा है और ये बहुत अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। ये देखिए एकदम क्रिस्पी करारे बन के तैयार हुए हैं। तो चलिए अब हम इन्हें निकाल लेंगे। थोड़ा सा इसे टर्न करेंगे और इस तरीके से निकाल के इसे स्ट्रेनर पे रख देंगे ताकि जो भी एक्स्ट्रा ऑयल है वो निकल जाए। वैसे ये ऑयल बिल्कुल नहीं सोखते हैं। आप बिल्कुल ऑयल नहीं पसंद करते हैं या नहीं खाना चाहते हैं तो आप इस वड़ों को इस तरह से बना के स्टीम कर लीजिएगा। स्टीम किए हुए वड़े भी अच्छे लगते हैं, पर तेल में जब तल के बनाते हैं जो क्रिस्पी और करारे बनते हैं वैसा स्टीम करने से नहीं होता है। पर आप तेल नहीं खाना चाहते तो आप स्टीम करके भी इन बड़ों को खा सकते हैं। तो ये देखिए इन सारे बड़ों को हमने बना लिया है और चलिए अब इसे हम निकाल लेते हैं एक अलग प्लेट में। ये देखिए यहाँ पे बड़ों को हमने अलग प्लेट में निकाल लिया है और ये बड़े बनके तैयार है। तो चलिए करते हैं इसे गर्मा गर्म सर्व। मैंने सर्व किया है यहाँ पे टोमेटो केचप और ग्रीन चटनी के साथ। मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं एक नए दिन और नई रेसिपी के साथ। बाय बाय दोस्तों।